नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग BTSC ANM को लेकर कोर्ट ने क्या कुछ फैसला दिया कल, उसके बारे में भी जानेंगे। साथ ही अब आप लोगों के बहाली में ज़्यादा समय लगने वाले नहीं है, बहुत जल्द आपकी जो बहाली है उसकी प्रोसेस पूरी होने वाली है। क्या कुछ कहा है हाई कोर्ट के तरफ से, वो सारी जानकारियाँ हम आपको बताएंगे। साथ ही इसके जो फैसला आने वाले हैं, जिस तरीके से हमने आपको बता दिए थे कल, जैसे सुनवाई हुए थे, जब पटना हाई कोर्ट ने अपडेट भी नहीं किया था वेबसाइट पर, उस टाइम ही हमने आपको बता दिए थे कि इस केस को अब एक सप्ताह समय दे दिया गया है, डेट को एडजर्न किया गया, बढ़ाया गया है। लेकिन अब आप लोगों को ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी जिस तरीके से कोर्ट ने कहा है कि दो साल इस वैकेंसी को हो गया, अब तक ये क्लियर नहीं हुए हैं, क्योंकि इसका विज्ञापन संख्या आपको पता है सात दो हज़ार बाईस है और सतमा सात सात महीना दो हज़ार चौबीस आने वाला है। लगभग दो साल हो चुका है। एक मंथ के बाद, एक दो मंथ के बाद सात सातवां महीना जो है जुलाई आ जाएंगे। तो आप सब दो साल से इस बहाली का इंतज़ार किए, जबकि कोर्ट का कहना है कि इतने सारे स्वास्थ्य विभाग में जो रिक्त पद है, जिसके बिना कह सकते हैं स्वास्थ्य की जो आगे की प्रक्रिया है, जो आ, उसका कार्य है वो मतलब कि अच्छे ढंग से हो नहीं सकते। उस बहाली के प्रोसेस को रोका क्यों गया है इतने दिनों से, क्योंकि लगभग दो साल होने को है। आप सबको पता है कि इसके फॉर्म भरे हुए आप सबको दो साल हो गए होंगे, लेकिन अभी तक इस बहाली के जो प्रक्रिया है उस पर आयोग ने कोई ऐसा मतलब कि स्टेप नहीं उठाया था जिससे कि बहाली का आगे का प्रोसेस हो जाए, हो सके। अब तो ये बहाली तो इस दो मंथ में न के कोर्ट में फंसा है, लेकिन इससे पहले भी आयोग ने कोई ऐसा मतलब कि इसको बहाली को प्रक्रिया को लेकर कदम नहीं उठाए थे। तो वो हम आपको अपडेट भी दिखा देते हैं क्या कुछ आए थे पटना हाईकोर्ट की तरफ से। हम आ चुके हैं पटना हाई कोर्ट के ऑफिशियली वेबसाइट पर और इस कोर्ट के बाद इस जो कोर्ट में जो आप लोगों के केस की सुनवाई हुई थी उसमें आप देख सकते हैं कि इसका एक्शन डेट अब शो कर रहा है कि लास्ट एक्शन डेट दस को हुआ था। मतलब कि इसकी आ, जो सुनवाई थी वो कल आ, ऐसे तो पूरा सुनवाई हुआ नहीं है, क्योंकि सीनियर एडवोकेट के नहीं आने की वजह से ये पूर्ण रूप से इसकी सुनवाई नहीं हो पाई है। वो हमने आपको कल ही बता दिए थे। और डेट के बारे में आप लोग पूछ रहे थे कि कब इसका डेट मिला है, तो अब 18 अप्रैल को डेट दिया गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि द आ नौ से दस हुआ था, वो तो केस नंबर ज़्यादा होने से, लेकिन ये सुनवाई न होने के कारण इसको फिर से बढ़ाकर 18 कर दिया गया है। तो अब इस केस की सुनवाई आप लोग को 18 को ही देखने को मिलेंगे। तो ये तो है एल पी ए दो सौ उनहत्तर। अब बहुत सारे अभ्यर्थी करेंगे दो सौ अड़तीस वाले जो है वो केस का क्या हुआ।
तो ये आप देख सकते हैं, ये इसका पेटिशनर नाम इसमें पूजा कुमारी है, जो कि क्वालिफाइड वाले जो अभ्यर्थी के द्वारा किया गया था। वही यदि हम बात करें तो बिहार सरकार जो है स्टेट ऑफ बिहार के द्वारा केस किया गया था, जो कि आयोग की तरफ से, तो वो भी आप लोगों को इसी टाइम इसी दिन आपको देखने को मिलेंगे, जिस तरीके से सारे केस को अब एक साथ लेकर जा रहा है। और इसी बीच में पता चल रहा है कि एक और केस BTSC ANM पर फाइल किया गया है, उसके बारे में भी हम आपको सारी डिटेल्स बताएंगे। अभी उसका रजिस्ट्रेशन ही हुआ है, जैसे ही उसका फाइलिंग होते हैं तो उसकी सारी हम अपडेट, सारी जानकारियाँ देंगे, किस, आ, प्रोस किस आधार पर उसको फाइल किया गया है और उसका क्या आ, जो आ, इसका आ, क्या बहाली का प्रोसेस का मांग रहने वाली है, वो सारी हम अपडेट आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें और हाँ, आप लोग क्लास ज़रूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि आपके क्लास ज्वाइन करने से जो नई बहाली आएंगे उसमें आपको तैयारी के लिए भटकना नहीं पड़ेगा, आपकी तैयारी बेहतर रहेंगे। नहीं तो इस वैकेंसी के चक्कर में कहीं ऐसा ना हो कि आपकी तैयारी भी ना हो और नया बहाली भी आपसे मिस हो जाए, क्योंकि आपने इस बार जो BTSC ANM के एग्ज़ाम दिए थे तो उसमें आपको पता चल ही गया होगा कि क्वेश्चन का लेवल क्या रहता है। उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा और हम आपको पढ़ा रहे हैं, डेली क्लासेज चल रही है, तो आप लोग ज़रूर क्लास ज्वाइन करिए, जिससे कि आपको डायरेक्ट बेनिफिट हो सके, आप एग्ज़ाम में अच्छे से लिख कर आए और, और आप जो एएनएम का जॉब है वो 24 पे ले सके। तो इस तरीके से हम जो भी जानकारियाँ आएंगे वो सारी जानकारियाँ आप तक ज़रूर पहुंचाते रहेंगे। तो आप लोग भी ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप लोग से रिक्वेस्ट है, ताकि आपको जो कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके और हमें भी मोटिवेशन मिलेंगे यदि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो, क्योंकि हम आपके लिए इतने सारे न्यूज़ अपडेट हमेशा रहते हैं, सारा कुछ हम आपको बताते हैं। कहीं ना कहीं कुछ वर्क मेरा भी रहता है, उसे भी छोड़ के आप लोगों की सारे इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं। तो आप लोग का भी थोड़ा सा राइट होता है कि आप लोग थोड़ा सा सब्सक्राइब करके हमें भी मोटिवेट करें। Thank you.